ब्रेक के बाद एक बाद फिर से आपका स्वागत है यब रूख करते हैं अगली खबर की ओर 22 तरीकों होने वाली रैली की तियारियों के लिए कॉंग्रस ने कमरकस ली है इसके चलते आम कारेकरता के साथ साथ नेता भी एक चुठ हो गए है विवादों में घीरी धर्मशाला सीट पर अब कॉंग्रस नेता एक चुठ होकर परचार कारें में चुठ गए है आजाद उमिद्वार के रूप में उतरने वाले दिविजे पूरी ने भी सुधीर शर्मा के साथ मिलकर कॉंग्रस के परचारे भ्यान को और तेस कर दिया है हिमाचल में विधान सभा चुनावों को लेकर जहां सभी दलों ने पूरी ताकत चौंकती है वहीं कॉंग्रस की लगातार विवाद में रहने वाली धरमशाला विधान सभा सीट के लिए सभी कारे करता वर नेता एक जुठ होकर कार्या कर रहे हैं कॉंग्रस परत्याशी सुधीर शर्मा ने बताया कि 22 अक्तूबर को होने जा रही सोनिया गांधी की रैली को सफल बनाने के लिए सभी कारे करता वर नेता एक जुठ होकर कार्या कर रहे हैं करेंगे जाएक और इसकुबच्ट पर हमारे सारे यहां पर शाहर के पार्षायत कारेकरत शाहरी कॉंग्रस के अधियाच गरवाल जी और हमारे PCC के सदस्या और प्रवक्ता जिद्विजेतुरी जी कि हम सबने मिलकर कहिए नहींने लिया है कि हम लोग जो मारे फूर्ट लेवल पर कमिटियां हैं उनको जो है वो फूर्ट लेवल के कारेयर देंगे ताकि पार्टी जो है वो कुछ मुद्धी के साथ पिश्चन अमने जीद आसे पार्ट्याशिय हैं उन्होंने अधिरी बद लूट लेवल पर जो की लगेगी यहीं हमारे सिटी के लिदेक्श और वरिष्चौ और गार कि बेट करेंगें उनकों जो हैं तर्म शाला से मृत्य जैपूरी सेवन से हिमा चला अचकल राजदानी शिमला में दिन परती दिन भीक मांगने वालों की तादाद बढ़ती ही जा रही है सभी मंदिरों वब परसित स्थानों समेथ बसड़ों पर हर उम्र के लोग भीक मांगते हुए नसर आ रहे हैं इन विकारियों से सेलानियों समेथ आम लोग परिशान हैं परिशासन के पास इन विकारियों को खदेंडे के लावा कोई और चारा नहीं है पेश है एक रिपोर्ट राजदानी शिमला समेथ राज़े के अनेक इलागों में भीक मांगने वालों की बत्री तादाद से लोग परिशान है ये भीक मांगने वाले खास तोर पर बसड़ों, मंदिरों और बाजारों में आम देखे जा सकते है हरायों पर के बिखारियों की संक्या इतनी बढ़ गई है कि रास्थानी शिमला के स्थानिय लोगों समेथ सेलानियों का घूमना फिनना धूबर हो गया है खास तोर पर नवरात्रों वत्योहारों की मौके पर ये भीकारी मंदिरों के बाहर एकठा होकर भवत्तों को अपना निशाना बना रहे हैं उदर हिमाचल अजकल द्वारा प्रशासन से इस बारे में पूछने पर शिमला के अतिरिक्त पुलिस अधिक्षक ब्रिजेश सूथ का कहना है कि प्रशासन विकारियों को समय समय पर खदेरने का काम करता है मगर जनता ही भिखारियों को भीग देकर द्विक्षा वृति को बढ़ा रही है कारत चाहे जो भी हो भिखारियों का शिमला बाहर समेथ अन्य इलाकों में तेजी से बढ़ना चिंता का विशे है में जैसे ही ऐसे रिलिजिस फंक्शन स्टार्ट होते हैं तो काफी जगा से लोग जो है वो मंदरों में भिख्षा मागने के लिए आ जाते हैं पुलिस जो वो समेश मेश पर जो है इनको यहां से बगाती है हटाती है क्योंकि रिहाबिलिटेशन सेंटर नहीं है यहां पर ताकि हम उनको बहां पर ले जाकर जो है इनको रिहाबिलिटेशन के लिए स्पूर्ट करें ऐसी कोई चीज नहीं है तो हम यह करते हैं कि यहां स अनीश चोहान के साथ नीरू शर्मा 7C हिमा चलाजकल फिलाल अब वक्तों चलाब सबसे इचाज़त लेने का लेकिन जाने से पहले एक नज़र डालते हैं भी तक की हेडलाइन्स पर मुख्य मंत्री प्रेम कुमार धुमल ने परचार अभ्यार में लाई तेजी नाहर मेरा जी बिंदर के लिए वोट मागने के साथा केंदर सरकार पर भी साधा निशाना वीर बद्र सिंग मी नहीं रहे पीछे नालागड में लख्विंदर राणा के लिए मांगे बोर तो सरकार पर भी बोला हमला पालंपूर में सीडी कारने बटोरी सुर्ख्यार जी जंबाल द्वारा जारी सीडी ने मचाई हलचर और चिनावी बेला में नेताओ के अपने भी नहीं हैं पीछे पर चार में कर रहे हैं दिन रात एक नई हो ताजा जानकारी के लिए आप लोग बने रहे हैं सेवन सी के साथ हिमाचल की कुछ और खबरों के साथ हम जल्दी हाजर होंगे हिमाचल आजकल में तब तके लिए मुझे यानिकी छवी को दीजे जासत नमसकार झाल झाल झाल